हेलो फ्रेंड्स वालकम टू आज हम आपको बताएंगे एंड्रोड यूजर के लिए कि आज की आप्लिकेशन आप कैसे डाउन्लोड करें और आप उसको कैसे यूज कर सकते हैं एंड्रोड में आप जाएंगे प्ले स्टोर पे और आप पहां जाके सर्च करेंगे आपको इस तरीके साइकन नज़र आएगा उसे आप क्लिक करेंगे आपको अप्लिकेशन इस तरीके से नज़र आईगे यह आप्लिकेशन डाउन्लोड होने के बाद हम आपको बताएंगे यह application कैसे यूज कर सकते हैं, क्या क्या आपके इसके benefits हैं. Artans की logo से ही पैचाना जा सकता है कि यह application बिल्कुँ सही है, क्योंकि अगर कोई फर्जी application अगर आपको मिलती है, तो आप उस पर यह Artans का logo अवेलेबल नहीं हो सकता. अगर फिर भी अगर आपको लगता है कि यह फर्जी है, तो आप directly हमें call कीज़ेगे. इस तरीके सापकी application डाउनलोड होती है, आप इससे open करेंगे. Open करने के बाद इस तरीके से आपका display होगा. यह एक number जो आपका phone number है, आपका mobile phone जिसमें आपने application डाउनलोड करीगे. उसके बाद आपको OTP आएगा, OTP आप इसमें डाल देंगे. आप OTP डालेंगे, verify जाएगा आपका number, और यह आपकी application on हो जाएगे. इस बात का ध्यान रखें कि application डाउनलोड तो आपसे हो जाएगे, लेकिन आप आगे की चीज़ें पढ़ नहीं पाएगे. तो जो चीज़ें आपके introduction में दी गई हैं, जैसे वीडियो, आपके study material कुछ दियोंगे, वो आपको थोड़े बहुत खुलेंगे. इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं. जैसे कि already मैं इस batch में added हूँ. अगर आपको देखना है कि आप मैं मुझे पढ़ाई करनी हैं, कि तो मुझे कौन से batch में जाना है, तो मेरे नीचे option दिया है, वहाँ पर मैं batch पर click करूँगा. जैसे ही batch पर click करूँगा, मैं जिन-जिन batch के अंदर होँगा, उसका नाम उपर लिखा जाएगा. मैं अभी फिलाल studio situation, GDPI batch के अंदर added हूँ. मैं इसके उपर click करूँगा. Click करने के बाद, मुझे सबसे उपर overview, attendance, assignments, ये जो option दिया है, इसको मैं scroll करूँगा. ये जब scroll करूँगा, तो मुझे और भी चीज़े नज़र आएगे, announcement, test, video, live classes. वीडियो पर जब मैं click करूँगा, तो वीडियो पर click करने के बाद, मुझे कुछ इस तरीके से folder नज़र आएगे, और आप देखेंगे किसे के अंदर बहुत सारे वीडियोज है, आपको यहाँ पर, especially अगर देखा जाए, तो यहाँ पर audio instruction भी दिये गए है, इसे आप खोलेंगे, तो ये मेरी ही आवाज में कई सारे instruction दिये गए है, जैसे एक ही करके आप instruction देखेंगे, ये तो interview के instruction भी दिये गए है, जिसमें आप ये पढ़ सकते हैं, या आप बता सकते हैं, या आपको note करनी वाली चीज है, कि किस-किस बातों का ध्यान रखना चाहिए, ये सारी चीजे इसमें available है, ऐसे सभी एक folder individually बने हुए हैं, आप इसमें जाके हराम से पढ़ाई कर सकते हैं, दूसरी चीज, जब हम batch को दुबारा खोलते हैं, तो आपको सबसे नीचे वाले part में, view study material आएगा, इसे आप click करेंगे, click करने के बाद, यहाँ पे PDF format में, कई सारी चीजें खुल जाएगी, अभी इसमें जो studio है, situation classes हैं, वही material खुलेगा इसमें, तो जैसी मैं जिस पे click करूँआ, एक पे वो खुल जाएगा, तो मैं easily इस पूरी PDF को देख सकता हूँ, कि इसमें क्या-क्या material हैं, क्या-क्या मेरे लिए फायदिमन वाली चीज़ हैं, इसमें मैं जिस दिख जाएगा साब, तो फिलाल आप यहाँ जाएगे पढ़ाई कर सकते हैं, दूसरा, हम लोग यहाँ पे life classes भी लेते हैं, तो आपको यहाँ पे भी life classes के लिए, रेजिस्टर कर दिया जाएगा, जैसे आप रेजिस्टर कर दिया जाएगे, तो यहाँ पे आपके hours आजाएगे, घंटें आपको मिलेंगे, कितने घंटों के पढ़ाई आप कर सकते हो, जितने घंटों के आपके पढ़ाई करोगे, वो आपके जो time मिलेंगे, आपको minutes मिलेंगे, वो कम होते चले जाएगे, तो live classes आप यहाँ ले सकते हैं, आपको एक बात का और धियान रखना है, कि आपके पास यहाँ पर announcement वाला option, option दिया गया है, तो अगर कोई announcement किया जाता है, तो वो announcement आपको यहाँ पर दिखेगा, ताकि आप जाकी देख सकते हैं, कि आज का कोई special announcement है या नहीं, जैसे suppose अभी मैंने मान लीजे, यह पहला वाला announcement मैंने खोला, तो पहला वाला announcement में यह दिया गया है, कि मेरी online classes हो रही है, किस application के थुरू होगी, कि कैसे होगी, कहाँ होगी, कितने बज़े होगी, तो आपके सारे announcement आपको यहाँ दिये जाएगे, एक test का option दिया गया, अगर कोई test आपको यहाँ दिया जाएगा, तो यह test open हो जाएगा, जैसी test पर click करेंगे, आपके questions आना start हो गएगे, Assignments, आपको assignment भी दिया जाएगा, जब भी आपका assignment दिया जाएगा, तो आपको announce किया जाएगा, आपको message किया जाएगा, कि यह आपका assignment आपको आ गया है, और इतने से तने time decision के अंदर आपको send करना, आपकी attendance mark होती है actually, आपकी attendance आप चेक कर सकते हैं, दूसरी चीज, जब application से आप बहार निकलते हैं, तोड़ा सा, मलब सॉरी, अपने पैस से बहार निकलते हैं, आप यहाँ पर option दिखेंगे हैं, सारे option खुई जाते हैं, हमारा contact number, Facebook profile, Google, आप वहाँ जाएगे चेक कर सकते हैं, हमारी profile के हम लोग कहाँ पर कैसे पढ़ाई कर रहे हैं, हम YouTube पर हैं, तो YouTube चैनल पर आप सब्स्राइब कर सकते हैं, वहाँ जाएगे देख सकते हैं, हमारी सारी वीडियो वगरा सब कुछ, तो आपको आटन्स के बारे में, 92511000 पर WhatsApp कर सकते हैं, अगर कोई भी दिख्कता आती है, तो मैं आपको कोई घल्प करूँ, Thank you so much all of you.